हलो माई दियर फ्रेंड्स स्वागत आपका अपने इस चैनल मेडिकली ग्यान में अभी जी एनम के एक्जाम आने वाले हैं तो उनके लिए कुछ हम कोश्चन लेके आए हैं मेडिकल सर्चिकल नर्सिंग फर्ष्ट से तो इसको देखते हैं थोड़ा सा और हमार साथ बनिए लाइक और सब्सक्राइब कीजिए नोट्स हैं आपके लिए कि जो भी हम इसमें टोपिक बताएंगे आपको उसके अंदर आपको मनेजमेंट, नर्सिंग रोल, कोश, साइन्स सिम्टम ये इंक्लूड करने हैं किसी भी डीजिस के बार हम लिखने के बाद हमारा जो काम है वो नर्सिंग मनेजमेंट है तो वो आपको हर जगान लिखना ही है चाए पूछे चाए ना पूछे तो रोल ओफ नर्स, मनेजमेंट, कोश क्या है, साइन्स सिम्टम क्या है, इंक्लूड करना है सब में तो स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट है एडेमा, एडेमा क्या है, सेम टू सेम वो ही कोश सिस्टम, साइन्स सिम्टम, मेडिकली और नर्सिंग मनेजमेंट इसके बाद दूसरा है, हाइपर नेट्रिमिया, वी पी एच, पलूरल ड्रेनेज प्रोसीजर, पेन मनेजमेंट ये कोशन शोर्ट में भी आ सकते हैं, और लोंग में भी आ सकते हैं, तो इनको देख लिजेगा थोड़ा वैसेक्टोमी और ट्यूबेक्टोमी के बारे में इसकी मनेजमेंट क्या होती है, प्रोसीजर क्या है 5 Rights of surgical passport और जो ड्रग अर्मिस्टेशन के भी 5 rights होते हैं, वो भी आपको देखने हैं नैस्ट आपको ओता है, Pre-operative, Post-operative nursing Care और inter-operative भी बोल चलेता हैं कई बार, nursing process जो है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए assessment वगरा, implementation, planning, objective क्या होते हैं, diagnosis किसे बनाते है आफ्टर केर क्या होती है, सब को पूछ सकते हैं एक प्रोसीजर को, फिर आता है लंबर पंचर, रोल ओफ नाइन, इन बर्न, और नर्सिंग मनेजमेंट सब में आएगी, तो आप उसको थोड़ा देख लिजिए, रोल ओफ नर्स और नर्सिंग मनेजमेंट के बारे में, और ओटीटीम क्या है, और ओटीटीम में कौन-कौन होता है, इंफ्लामेशन, प्रोसेस क्या है, इंफ्लामेशन होता क्या है, ये पुछ लाता है, ब्रोंकियल अस्तमा, टाइब उसके क्या-क्या है, ये बड़े कोशनों में आते हैं, तो इसको अच्छे से देख के जाएए, यह आप अस्तमा, प्रोंकेल, अस्तमा, टाइप, साइंजसे मिलाईटस, टाइपन रिखनी ही गये पुर्स है, गयार कोई, सिंप्टम के क्या है, मुलारा कॉाइपन रिखनी ही, next आप क्या आता है intestinal obstruction hernia chronic renal failure renal, calculi type sign symptom cause management head injury addition disease Cushing syndrome, peptic ulcer इसके type क्या है management बगरा सबाव को ऐसे ही सब के लिए है management और यह आपको सब में लिखनी है next है hepatitis, pneumonia pneumonia, TB, COPD और साथ के अंदर याद रखेगा जो हम भी कोशन बता रहे हैं यह आपको external पढ़के जाने है हमारे लिए तो यह important है बट इसका मतलू यह नहीं कि आप कुछ और भी ना पढ़े इसको भी अच्छे से देख लेना mostly questionnaire से आ जाते हैं बाकि अपनी फुल त्यारी आपको वो वैसे ही रेगुलर करनी ही है hepatitis pneumonia TB COPD appendicitis encephalitis CVA epilepsy और nephrotic syndrome यह कुछ कोशन है कुछ टोपिक है जो आपको पढ़के जाने चाहिए इससे आपके कोशन में काफी exam देने में help हो सकती है तो हमारे दुआरा कुछ यह कोशन बनाए गए है 33 कोशन है तो थैंक यू और कोशन देखिए चैनल पर विजिट कीजिए अगर आपको अच्छा लगता है हमारा material तो आप इसे लाइक भी कीजिए सब्सक्राइब भी कीजिए थैंक यू